आप जो वर्तमान में चयन करते हो ना, उसी से आपका भविष्य निर्धारित होता है। समझना इस चीज को। एक छोटी सी कहानी लेकर के आया हूं आपके सामने, बहुत सीख से भरी हुई कहानी है ये। एक गांव था, उस गांव में एक झोपड़ी में एक दिन आग लग गई। तो लोग दौड़े, अरे आग लग गई, आग लग गई, आग बुझाना है, आग बुझाना है। तो अपने अपने सामर्थ्य के हिसाब से कोई लोटा लेके आया, कोई बाल्टी लेके आया, कोई पतीला लेके आया, कोई कुछ लेके आया, कोई कुछ लेके आया। और पास का जो तालाब था उस तालाब से पानी उठा उठा करके उस झोपड़ी, उस कुटिया, उस घर, जो भी समझ लो, उसमें जो आग लगा हुआ था उसको बुझाने का प्रयास करने लगा। तो लोगों का भीड़ लगा हुआ था। उन्हीं भीड़ में एक चिड़िया भी थी, छोटी सी चिड़िया, नन्ही सी जान। वो क्या कर रही थी, तालाब के पास जाती, एक तो नन्हा चिड़िया, छोटा सा चोंच, अपना चोंच में पूरा पानी भरती, मतलब हंड्रेड परसेंट एफर्ट, जितना पानी उसके चोंच में समा सकता था पूरा चोंच अपना पानी से भर लेती और उस पानी को उस स्थान पर जहां आग लगा हुआ था वहां पे आकर के गिराती। बार बार ऐसा कर रही थी, बार बार ऐसा कर रही थी। जाती तालाब के पास, पानी उठाती, गिराती, जाती, पानी उठाती, गिरा देती। तो उसी भीड़ में से कुछ लोगों ने नोटिस किया और उससे कहा, उस पे कहा, आपस में ही कहा, देख रहे हो ना ड्रामा इसका, एक नंबर की ड्रामेबाज है ये, होना जाना कुछ है नहीं, इसको क्या लगता है ये आग नहीं बुझाएगी तो आग नहीं बुझेगा, हम लोग छोड़ देंगे ये आग बुझा लेगी अकेले। ड्रामा कर रही है, दिखावा कर रही है कि हम बहुत काम कर रहे हैं, हम बहुत सही काम कर रहे हैं, हम आग बुझा रहे हैं। तो तरह तरह की चर्चा लोग करने लगे उस चिड़िया को लेकर के। चिड़िया बात सुन रही थी पर अपना काम करते जा रही थी, अपना काम करते जा रही थी। और लोग भी थे जो जुटे हुए थे उस आग को कम करने का प्रयास में, बुझाने का प्रयास में। जब आग पूर्णतः बुझ गया सभी के प्रयास से ही, चिड़िया अकेले उस आग को नहीं बुझा पाई और डेफिनेटली वो नन्ही सी चिड़िया उस आग को बुझा भी नहीं पा सकती थी, ये संभव ही नहीं था।
पर फिर भी उसने आग बुझाने का काम जारी रखा हुआ था। उन लोगों के साथ वो भी थी जो आग बुझा रहे थे। वहां पे खड़ा होकर देख नहीं रही थी, ना ही वो टीका टिप्पणी कर रही थी। तो जब लोगों ने बात किया उसके विषय में, और उसके विषय में बहुत सराहना तो कर नहीं रहे थे, अप्रिसिएट तो कर नहीं रहे थे उसको, सब ताना दे रहे थे कि ये ड्रामा कर रही है, दिखावा कर रही है, इसको लगता है कि हम नहीं बुझाएंगे तो आगे नहीं बुझेगा, इसके बुझाने से आग बुझ जाएगा, हम लोग तो जो आग बुझा रहे हैं इससे बड़ा बड़ा बाल्टी और तसला में, वेसल में लेकर के हम पानी डाल रहे हैं, उससे आग नहीं बुझ रहा है, ये जो चोंच में पानी लेके आ रही है, ये डाल रही है, इससे आग बुझ जा रहा है। तो जब आग बुझ गया तो चिड़िया आई वहां पर और एक स्टेटमेंट दी है। अगर वो स्टेटमेंट आपके दिल को छू जाए तो लाइक कर दीजिएगा। उस चिड़िया ने कहा कि मैं मानती हूं कि मैं इस आग को नहीं बुझा सकती हूं और अकेले इसको बुझाने में सक्षम भी नहीं होती, निश्चित रूप से आपका कहना बिल्कुल सही है, पर जब इतिहास लिखा जाएगा तो मेरा नाम भी आग बुझाने वालों में दर्ज होगा, खड़े रह के देखने वालों में नहीं दर्ज होगा। इसलिए मैंने शुरू में कहा था कि आपका वर्तमान में जो आप चयन करते हो उसी से आपका भविष्य का निर्धारण होता है। तो जो भी चयन करो बहुत सोच समझ के करना। इतनी सी थी ये कहानी। फिर मिलता हूं ऐसे ही सीख भरी कहानी के माध्यम से। तब तक के लिए धन्यवाद।